अब हम बात करेंगे एलोस्टेरिक एक्टिवेशन की। मतलब यदि आपका एंजाइम की जो एक्टिव साइट है वो अल्टर्ड है, ठीक है, मतलब वो मॉडिफिकेशन है, उसमें कन्फर्मेशनल चेंजेस आ गए हैं जिसकी वजह से सबस्ट्रेट बाइंड नहीं हो पाएगा, ठीक है। यदि आपका इफेक्टर, सो अगर आपका इफेक्टर एक्टिवेटर है, ठीक है, मतलब एलोस्टेरिक एक्टिवेटर है, अगर वो आपके एंजाइम से बाइंड हो जाता है, ठीक है, बाइंड होने के बाद उसमें कन्फर्मेशनल चेंजेस कर देता है, ठीक है। कन्फर्मेशनल चेंजेस किसमें कर देगा? एक्टिव साइट में, ठीक है, जिससे क्या होगा, जो आपका सबस्ट्रेट है वो एंजाइम के साथ बाइंड हो जाएगा, ठीक है, उसमें मतलब एक्टिव साइट में कंफर्मेशन चेंजेस आ जाएँगे, फिर सबस्ट्रेट एंजाइम के साथ बाइंड हो जाएगा, देन जो आपके वो आपका सबस्ट एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनेगा, ठीक है, जैसे फिर आगे रिएक्शन आगे प्रोसीड हो जाएगी, मतलब एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, देन वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया हमारा एलोस्टेरिक रेगुलेशन। अब एंजाइम रेगुलेशन को हम सिंपल वे में इस ग्राफ के अकॉर्डिंग समझेंगे, ठीक है। इधर होगी आपकी एंजाइम एक्टिविटी, ठीक है, और इधर होगी आपकी सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, ठीक है। अगर आपका जो इफेक्टर है एंजाइम के साथ बाइंड हो जाता है विद एक्टिवेटर, तो इसका जो मतलब रेट ऑफ रिएक्शन होगी वो इस तरह होगी। अगर सबस्ट्रेट अलोन है, उसके साथ कोई नहीं है, तो उसका जो कैटालाइटिक एक्टिविटी होगी, सॉरी वो सबस्ट्रेट होगा, वो उसकी जो एक्टिविटी होगी इस तरह से होगी, ठीक है। विद इनहिबिटर मतलब एंजाइम, मतलब जो आपके इफेक्टर अगर नेगेटिव है तो वो क्या करेगा, एलोस्टेरिक इनहिबिटर वो एंजाइम की एक्टिविटी को कम कर देगा, जिससे जो रिएक्शन होगी वो इस तरह से आएगी, मतलब लो कर देगा, कम कर देगा, डिक्रीज कर देगा। इस तरह से आपका होता है एलोस्टेरिक रेगुलेशन। एलोस्टेरिक रेगुलेशन का एक पार्ट है जो है फीडबैक, सॉरी फीडबैक इनहिबिशन या फीडबैक रेगुलेशन। अब नेक्स्ट है हमारा फीडबैक इनहिबिशन। फीडबैक इनहिबिशन को हम सेल्फ इनहिबिशन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? जब किसी कोई आपकी जो बायोसिंथेटिक पाथवे होती है, कोई भी मेटाबॉलिक पाथवे होता है, उसका कोई मतलब एंड प्रोडक्ट, ठीक है, एंड प्रोडक्ट जो है उस सीक्वेंस के मेटाबॉलिक पाथ में, पाथवे में जो एंजाइम, पहला एंजाइम जो होता है उसको क्या कर देता है, इनहिबिट कर देता है। जैसे जनरल जनरली समझने के लिए हमारे पास एक क्यूब मेटाबॉलिक पाथवे है, जैसे ए वो बी में कन्वर्ट हो रहा है, बी सी में हो रहा है, सी डी में और डी के बाद ई में। ई जो हमारा है एंड प्रोडक्ट है, ए हमारा सबस्ट्रेट है, बी सी और डी ये हमारे तीनों जो है इंटरमीडिएट मेटाबोलाइट्स हैं, ठीक है। जो आपके E one, E two, E three और ई फोर है, ये हमारे एंजाइम्स हैं जो इस बायोसिंथेटिक पाथवे में इन्वॉल्व हैं, ठीक है। इसमें जो आपका सॉरी ये एंड प्रोडक्ट जो होता है, ठीक है, ये क्या करेगा आपके जो इस बायोसिंथेटिक में जो पहला एंजाइम है उसकी जो एलोस्टेरिक साइट जो होती है, ठीक है, वहाँ पे जाके बाइंड हो जाता है, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन कर देता है, देन वो सबस्ट्रेट से बाइंड नहीं हो पाता, तो जिससे वो सीक्वेंस में जो प्रोसेस में आपकी जो मेटाबॉलिक प्रोसेस चलती रहती है वो नहीं हो पाती, ठीक है। तो मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ नेक्स्ट डायग्राम बना के। यहाँ पे ये आपका सबस्ट्रेट है, ठीक है। सबस्ट्रेट के बाद ये कुछ आपके इंटरमीडिएट मेटाबोलाइट्स हैं, ठीक है। ये वाला आपका जो एंजाइम है, कौन सा पहला एंजाइम है, इसी तरह से दूसरा होगा, इसी तरह तीसरा एंड चौथा होगा, ठीक है। उसके बाद जो सबस्ट्रेट है वो एंड प्रोडक्ट में जाके कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो एंड प्रोडक्ट है समटाइम्स क्या करेगा, वो एंजाइम जो पहला एंजाइम है उसके साथ बाइंड हो जाएगा। बाइंड होने के बाद उसमें कुछ कन्फर्मेशनल चेंजेस कर देगा, जिस कन्फर्मेशनल चेंजेस मतलब उसकी जो एंजाइम की एक्टिव साइट है वहाँ पे मॉडिफिकेशन कर देगा, ठीक है। अगर यहाँ पे मॉडिफिकेशन कर देगा देन उसमें उसके पास एक्टिव साइट नहीं होगी, जिससे सबस्ट्रेट बाइंड हो जाए, जिससे फिर क्या आगे फर्दर रिएक्शन नहीं हो पाते। ये हो गया फीडबैक इनहिबिशन, मतलब कुछ आपकी जो एंजाइमेटिक रिएक्शन होती हैं या बायोमेटाबॉलिक पाथवे होते हैं वो कभी-कभी इस तरह से इनहिबिट मतलब कुछ इस तरह से रेगुलेट होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा कोवालेंट मॉडिफिकेशन, जो एंजाइम रेगुलेशन हम कर सकते हैं बाय द कोवालेंट मॉडिफिकेशन. आपको पता है एंजाइम जो बना हुआ होता है कोवालेंट बॉन्ड से बना हुआ होता है, जिसमें आपको आपको पता है जनरली वो क्या होते हैं, प्रोटीन नेचर के होते हैं, ठीक है, प्रोटीन नेचर के होते हैं। देन उसमें जो प्रोटीन के अंदर जो बॉन्ड होता है वो पेप्टाइड बॉन्ड होता है, ठीक है, पेप्टाइड बॉन्ड होता है उसमें जो, और जिसमें मतलब वो कोवालेंट बॉन्ड भी बोलते हैं। अगर हम उस कोवालेंट बॉन्ड में तो मतलब जो कोवालेंट बॉन्ड है उसमें मोडी मॉडिफिकेशन कर देगा। मॉडिफिकेशन कैसे, या तो मतलब पेप्टाइड बॉन्ड या फिर जो भी उसके अंदर कोवालेंट बॉन्ड है उसके अंदर क्या कर दे, मिथाइलेशन, मतलब उसमें जो आपकी जो ऐसे चेन जो होगी वहाँ पे मिथाइलेशन ग्रुप मतलब मिथाइल ग्रुप ऐड कर दे, या हाइड्रोक्सिलेशन मतलब हाइड्रोक्सी ग्रुप ऐड कर दे, फॉस्फोराइलेशन मतलब फॉस्फेट ग्रुप उसमें ऐड कर दे, ठीक है। इस तरह से मॉडिफिकेशन हो जाएगा आपका आपके एंजाइम की, एंजाइम में, ठीक है, जिससे क्या है, एंजाइम की एक्टिविटी रेगुलेट। अब नेक्स्ट है हमारा synthesis of inactive form of enzyme, मतलब एंजाइम की इनएक्टिव फॉर्म का बनना, ठीक है। अब इसमें है एंजाइम की इनएक्टिव फॉर्म, मतलब बहुत सारे एंजाइम्स ऐसे होते हैं जो इनएक्टिव फॉर्म में सिक्रेट होते हैं हमारे बॉडी में, ठीक है। एंजाइम की इनएक्टिव फॉर्म को हम प्रोएंजाइम या जाइमोजन कहते हैं, ठीक है। जाइमोजन जो होते हैं वो कुछ पॉलीपेप्टाइड की चेन कंटेन करते हैं, जो कि जो एंजाइम की एक्टिव साइट होती है उस पर मास्क लगा देते हैं, मतलब उसको एरिया को ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। जब आपकी एक्टिव साइट ब्लॉक हो जाएगी देन यहाँ पे जो सबस्ट्रेट है वो इससे बाइंड नहीं हो पाएगा, इससे कोई रिएक्शन नहीं होगी। अगर हम इसको, जो आपका पॉलीपेप्टाइड चेन है, अगर इसको हम रिमूव कर दें, ठीक है, इसको रिमूव कर दें, तो यहाँ पे जो एक्टिव साइट है, जो एंजाइम है जो एक्टिव फॉर्म में है, तो यहाँ पे जो सबस्ट्रेट है वो इससे आके बाइंड हो जाएगा। बाइंड होने के बाद ये एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाएगा, देन जो आपका रिएक्शन है वो आगे फर्दर प्रोसीड हो जाएगी, मतलब वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपका कुछ एग्जाम्पल है, जिसमें हमारा पहला एग्जाम्पल है पेप्सिनोजन, ठीक है। पेप्सिनोजन जो है आपका इनएक्टिव फॉर्म में है, अगर वो एच सी एल की प्रेजेंस में आ जाए तो वो एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि होगा आपका पेप्सिन, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जांपल है ट्रिप्सिनोजन। ये भी जो है आपका एंजाइम है वो इनएक्टिव फॉर्म में आपका प्रेजेंट रहता है, अगर वो इंटेरोकाइनेज एंजाइम है उसकी प्रेजेंस में आ जाए तो वो आपका एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, वो होगा ट्रिप्सिन, ठीक है।